Welcome to DOMINANT CLASSES. प्यारे बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने यहाँ तक पढ़ लिया था। आज का जो हमारा टॉपिक है एज सुन एज से है। तो प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों ने पिछले वीडियोस को नहीं देखा है, यानी कि first part, second part, third parts को नहीं देखा है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, आप लोग वहां से उसे वॉच कर सकते हैं और समझ सकते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं। ठीक है, as soon as possible after reaching the grounds of the Hampton Institute. ठीक है, एज सुन एज जैसे ही, ठीक है, पॉसिबल का मतलब संभव, ठीक है, रीचिंग का मतलब पहुंचना, ग्राउंड्स का मतलब मैदान। ठीक है, as soon as possible after reaching the grounds of the Hampton Institute, जैसे ही हैम्पटन इंस्टीट्यूट के मैदान में संभवतः पहुंचने के बाद, I presented myself before the head teacher for assignment to a class. ठीक है, आई प्रेजेंटेड, प्रेजेंटेड का मतलब प्रस्तुत किया, ठीक है, या उपस्थित किया, my self का मतलब खुद को, बिफोर का मतलब पहले, ठीक है, असाइनमेंट, असाइनमेंट का मतलब होता है प्रवेश या दाखिला। ठीक है, I presented myself before the head teacher for assignment to a class, मैंने खुद को कक्षा में प्रवेश के लिए पहले हेड टीचर के सामने उपस्थित किया। ठीक है, मैंने खुद को कक्षा में प्रवेश के लिए पहले हेड टीचर के सामने उपस्थित किया। उसके बाद फिर देखिए, having been so long without proper food, a bath and change of clothing. ठीक है, having been so long without proper food, proper food का मतलब सही भोजन, अ बाथ का मतलब स्नान, ठीक है, चेंज ऑफ क्लॉथिंग का मतलब कपड़े बदलना। ठीक है, तो चलिए, having been so long without proper food, a bath and change of clothing, काफी लंबे समय तक सही भोजन और स्नान न करने तथा कपड़े न बदलने के कारण, I did not of course make a very favourable impression upon her. ठीक है, यहाँ पे देखिए, I did not of course, of course का मतलब वास्तव में, make a very favourable, favourable का मतलब होता है अनुकूल, ठीक है, इंप्रेशन का मतलब प्रभाव, अपान हर का मतलब उनके ऊपर। ठीक है, I did not of course make a very favourable impression upon her, वास्तव में मैं उनके ऊपर बहुत अच्छा प्रभाव नहीं डाल सका। ठीक है, उसके बाद फिर आगे देखिए, I could see at once that, ठीक है, मैं तुरंत देख सकता था कि, ठीक है, एट वंस का मतलब तुरंत, ठीक है, आई कुड सी, सी का मतलब देखना, I could see at once that, मैं तुरंत देख सकता था कि, देयर वर डाउट्स, डाउट्स का मतलब संदेह, ठीक है, there were doubts in her mind about the wisdom, wisdom का मतलब होता है बुद्धि, बुद्धिमान, ठीक है, या बुद्धि, ऑफ एडमिटिंग, एडमिटिंग का मतलब होता है स्वीकार करना, me as a student, student का मतलब विद्यार्थी। ठीक है, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, there were doubts in her mind about the wisdom of admitting me as a student, एक छात्र के रूप में मुझे स्वीकार करने के ज्ञान के बारे में उनके मन में संदेह था। ठीक है, उसके बाद फिर देखिए, फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए, she did not refuse to admit me. Admit का मतलब स्वीकार करना और रिफ्यूज, रिफ्यूज का मतलब मना करना, ठीक है। She did not refuse to admit me, उसने मुझे स्वीकार करने से मना नहीं किया। अच्छा, उसके बाद neither did she decide in my favour. Favour का मतलब यहाँ पे पक्ष, डिसाइड का मतलब निर्णय। नेदर डिड सी, ठीक है, डिसाइड इन माई फेवर, ना ही उसने मेरे पक्ष में निर्णय लिया, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए I continued to linger about her. Continued का मतलब लगातार, लिंगर का मतलब ठहरना, ठीक है। I continued to linger about her, ठीक है, अबाउट हर, मैं लगातार दीर्घकाल तक उनके पास ठहरा रहा, ठीक है। I continued to linger about her, ठीक है, मैं लगातार दीर्घकाल तक, ठीक है, उनके पास ठहरा रहा या रुका रहा। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे and to impress her in all the ways I could with my worthiness, ठीक है। एंड टू इंप्रेस, इंप्रेस का मतलब प्रभाव, ठीक है, प्रभावित, her in all the ways, ठीक है, वेज का मतलब तरीके से, ठीक है। I could with my worthiness, worthiness का मतलब योग्यता या पात्रता, ठीक है। तो चलिए इसकी हिंदी समझ लेते हैं। And to impress her in all the ways I could with my worthiness, ठीक है, और हर तरीके से अपनी योग्यता के अनुसार उन्हें प्रभावित करता रहा जो मैं कर सकता था, ठीक है, और हर तरीके से अपनी योग्यता के अनुसार उन्हें प्रभावित करता रहा जो मैं कर सकता था। अच्छा, उसके बाद फिर देखिए इन द मीन टाइम, ठीक है, इसी बीच में I saw her admitting other students, ठीक है, एडमिटिंग का मतलब प्रवेश करना या स्वीकार करना, आई सा, सा का मतलब देखा, ठीक है। इन द मीन टाइम, इसी बीच में I saw her admitting other student, ठीक है, यानी कि मैंने उन्हें अन्य विद्यार्थियों को प्रवेश देते हुए देखा, मैंने उन्हें अन्य विद्यार्थियों को प्रवेश देते हुए देखा। अच्छा, उसके बाद फिर आगे देखिए, and that added greatly to my discomfort. Discomfort का मतलब होता है बेचैनी या परेशानी। And that added greatly to my discomfort, और इससे मेरी बेचैनी और बढ़ गई, ठीक है, और इससे मेरी बेचैनी और बढ़ गई। उसके बाद आई फेल्ट, ठीक है, I felt deep down in my heart, ठीक है, डीप डाउन का मतलब यहाँ पे जो है वो गहराई से है, फेल्ट का मतलब महसूस करना, ठीक है, हर्ट का मतलब हृदय। I felt deep down in my heart, मैंने हृदय की गहराई से महसूस किया, डैट की I could do so, sorry, I could, that I could do as well as they, ठीक है, मैं कर सकता था जैसा उन्होंने किया, ठीक है, यानी कि मैं उनसे अच्छा कर सकता था जैसा उन्होंने किया। अच्छा, उसके बाद फिर देखिए if I could only get a chance to show what was in me, ठीक है, चांस का मतलब अवसर या मौका। If I could only get a chance to show what was in me, अगर मुझे केवल यह दिखाने का मौका मिल सकता कि मुझ में क्या था, ठीक है, अगर मुझे केवल यह दिखाने का मौका मिल सकता कि मुझमें क्या था। तो प्यारे बच्चों आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, after some hours had passed, ठीक है, पास का मतलब बीत गया, ठीक है, आवर्स का मतलब घंटा। After some hours had pass, कुछ घंटे बीत जाने के बाद, the head teacher said to me, ठीक है, हेड टीचर ने मुझसे कहा, the adjoining recitation room needs sweeping, ठीक है, एडजॉइनिंग, एडजॉइनिंग का मतलब होता है बगल के, ठीक है, रेसिटेशन रूम, रेसिटेशन रूम का मतलब होता है कविता कक्ष या गायन कक्ष, ठीक है, नीड्स, नीड्स का मतलब यहां पे आवश्यकता, स्वीपिंग का मतलब सफाई, ठीक है, the adjoining recitation room needs sweeping, बगल के कविता कक्ष में सफाई की आवश्यकता है, ठीक है, बगल के कविता कक्ष में सफाई की आवश्यकता है। Take the broom and sweep it, ठीक है, ब्रूम का मतलब झाड़ू, टेक द ब्रूम, ठीक है, एंड स्वीप इट, झाड़ू लो और उसे साफ कर दो, झाड़ू लो और उसे साफ कर दो। तो प्यारे बच्चों आई होप आपको यहां तक बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा। आगे फिर देखते हैं, it occurred to me at once that, ठीक है, अच्छा उसका फिर देखिए, it occurred to me at once, ठीक है, मैं, मेरे मन में तुरंत यह विचार आया, ठीक है, it occurred to me at once, मेरे मन में तुरंत यह विचार आया। ऑकर्ड, ऑकर्ड का मतलब होता है घटित हुआ या विचार आना, ठीक है, it occurred to me at once, at once का मतलब तुरंत, ठीक है, I it occurred to me at once, मेरे मन में तुरंत यह विचार आया, डैट की हियर वाज माई चांस, ठीक है, कि यह मेरा अवसर था, ठीक है, कि यहां मेरा अवसर था या फिर यह मेरा अवसर था। अच्छा उसका फिर देखिए, never did I receive an order with more delight, delight का मतलब प्रसन्नता से, ठीक है, और ऑर्डर का मतलब आदेश, रिसीव का मतलब, अ, प्राप्त करना, ठीक है, या स्वीकार करना। Never did I receive an order with more delight, मैंने इससे पहले कभी भी कोई आदेश इतनी प्रसन्नता से स्वीकार नहीं किया, ठीक है। तो चलिए प्यारे बच्चों, आई होप आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा। अब आगे फिर पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे I swept the recitation room 3 times, ठीक है, रेसिटेशन रूम का मतलब मैंने आपको बताया था कविता कक्ष, ठीक है, आई स्वेप्ट, स्वेप्ट का मतलब साफ किया, ठीक है, I swept the recitation room 3 times, मैंने 3 बार कविता कक्ष को साफ किया। देन फिर, ठीक है, I got a dusting cloth, dusting cloth का मतलब धूल साफ करने वाला कपड़ा, ठीक है, then I got a dusting cloth, ठीक है, फिर मैंने एक धूल साफ करने वाला कपड़ा लिया, ठीक है, एंड और आई डस्टेड इट, ठीक है, 4 टाइम्स, और मैंने इससे 4 बार साफ किया, ठीक है, और मैंने इससे 4 बार साफ किया। उसके बाद ऑल द वुड वर्क, ठीक है, all the wood work, wood work का मतलब लकड़ी से किया गया कार्य, ठीक है, all the wood work around the walls, ठीक है, यानी कि सभी चारों ओर लकड़ी के सामान, ठीक है, के दीवारों को, यानी कि जो दीवारों पर जो सामान लगे हुए थे उसी को कह रहा है, ठीक है। एक बार फिर से मैं पढ़ के बस समझा देता हूं आपको। All the wood work around the walls, every bench, table and desk, ठीक है, सभी चारों लकड़ी के सामान, दीवारों को, प्रत्येक बेंच को, टेबल को और डेस्क को, ठीक है। I went over 4 times with my dusting cloth, ठीक है, I went over 4 times with my dusting cloth, मैंने साफ करने वाले कपड़े से 4 बार साफ किया, ठीक है, मैंने साफ करने वाले कपड़े से 4 बार साफ किया। बिसाइड्स, ठीक है, इसके अतिरिक्त every piece of furniture had been moved, ठीक है, यानी कि यहां पे वो कह रहे हैं कि बिसाइड्स, ठीक है, every piece of furniture had been moved, ठीक है, इसके अतिरिक्त फर्नीचर के हर टुकड़े को हटाकर, ठीक है, यानी कि यहां पे पीस ऑफ फर्नीचर का मतलब फर्नीचर के टुकड़े को, besides every piece of furniture had been moved, ठीक है, इसके अतिरिक्त फर्नीचर के हर टुकड़े को हटाकर, ठीक है, एंड और एवरी क्लॉसेट, ठीक है, क्लॉसेट का मतलब यहां पे होता है अलमारी, ठीक है, and, and every closet and corner, corner का मतलब कोना, corner in the room had been thoroughly cleaned, cleaned का मतलब साफ किया, ठीक है, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। And every closet and corner in the room had been thoroughly cleaned, ठीक है, और कमरे की प्रत्येक अलमारी और कोने को पूर्ण रूप से साफ कर दिया था, ठीक है, या अच्छे रूप से साफ कर दिया था। एक बार फिर से बता देते हैं, ठीक है, और कमरे की प्रत्येक अलमारी और कोने को पूर्ण रूप से साफ कर दिया था। अच्छा, उसके बाद फिर देखिए, I had the feeling that in a large measure, ठीक है, मेजर, मेजर का मतलब होता है पैमाना, ठीक है, I had the feeling that in a large measure, मुझे इस बात का एहसास था कि एक बड़े पैमाने पर, ठीक है, I had the feeling that, मुझे इस बात का एहसास था कि इन अ लार्ज मेजर, एक बड़े पैमाने पर, ठीक है। अच्छा, my future depended upon the impression, ठीक है, मेरा भविष्य उस प्रभाव पर निर्भर था, ठीक है, इंप्रेशन का मतलब प्रभाव, डिपेंडेंट का मतलब निर्भर, ठीक है, माय फ्यूचर, फ्यूचर का मतलब भविष्य, my future depended upon the impression, मेरा भविष्य उस प्रभाव पर निर्भर था, ठीक है, I made upon the teacher in the cleaning of that room, ठीक है, I made upon the teacher in the cleaning of that room, जो कमरे को साफ करके अध्यापिका पर प्रभाव पड़ेगा, ठीक है, जो कमरे को साफ करके अध्या-, अध्यापिका पर प्रभाव पड़ेगा। अच्छा, उसके बाद फिर देखिए, व्हेन आई वाज थ्रो, ठीक है, जब मैंने काम पूरा कर लिया, व्हेन आई वाज थ्रो, जब मैंने कार्य पूरा कर लिया, I reported to the head teacher, मैंने हेड टीचर को, ठीक है, रिपोर्ट किया, यानी कि मैंने हेड टीचर को बताया, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। फिर आगे देखिए, She was a Yankee woman, ठीक है, she was a Yankee, Yankee का मतलब होता है अमेरिका के उत्तरी राज्यों में रहने वाली, या फिर इसको हम फुर्तीला भी कह सकते हैं, ठीक है। She was a Yankee woman, वह बहुत ही फुर्तीली महिला थी, ठीक है। हु न्यू, ठीक है, who knew just where to look for dirt, who knew, knew का मतलब जानती थी, ठीक है, who knew just where to look for dirt, वो जो जानती थी कि धूल कहां हो सकती है, जो जानती है, ठीक है, जानती थी कि धूल कहां हो सकती थी, सॉरी मैंने है बोल दिया था, थी होगा, ठीक है। Who knew just where to look for dirt, ठीक है, जो जानती थी कि धूल कहां हो सकती थी। अच्छा, she went into the room, वह कमरे में गई, and inspected the floor and closets, ठीक है, इंस्पेक्टेड का मतलब होता है निरीक्षण करना, ठीक है, फ्लोर का मतलब फर्श, क्लोसेट का मतलब अलमारी, ठीक है, and inspected the floor and closets, ठीक है। अच्छा, उसके बाद और फर्श तथा अलमारियों का निरीक्षण किया, और फर्श तथा अलमारियों का निरीक्षण किया। देन फिर, ठीक है, शी टुक हर हैंडकरचीफ, ठीक है, she took her handkerchief, handkerchief का मतलब होता है रुमाल, ठीक है, यानी कि फिर उसने अपना रुमाल लिया, फिर उसने अपना रुमाल लिया, एंड और, ठीक है, उसके बाद फिर देखिए एंड रब्ड, रब्ड का मतलब होता है रगड़ना, ठीक है, and rubbed it on the woodwork about the walls and over the table and benches, ठीक है, and rubbed it on the woodwork about the walls and over the table and benches, और दीवारों पर बने लकड़ी के सामानों पर और मेज तथा बेंचों पर इसे रगड़ा, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए व्हेन, जब, ठीक है, she was unable to find one bit of dirt on the floor or a particle of dust on any of the furniture, ठीक है, अनेबल का मतलब असमर्थ, ठीक है, या असहाय, ठीक है, डर्ट का मतलब धूल, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए बीट, बीट का मतलब कण, ठीक है, पार्टिकल का भी मतलब कण होता है, डस्ट का भी मतलब कण होता है, ठीक है, सॉरी कण नहीं धूल होता है, ठीक है। तो उसके बाद फिर देख लीजिए when she was unable to find one bit of dirt on the floor or a particle of dust on any of the furniture, जब उसे फर्श या किसी फर्नीचर पर धूल का एक भी कण नहीं मिला तब, ठीक है, जब उसे फर्श या किसी फर्नीचर पर धूल का एक भी कण नहीं मिला तब, सी क्वाइटली रिमार्क्ड, ठीक है, रिमार्क का मतलब व्याख्या या प्रतिक्रिया, क्वाइटली, क्वाइटली का मतलब धीरे से, ठीक है, सी क्वाइटली रिमार्क्ड, उसने धीरे से कहा, ठीक है, या प्रतिक्रिया की, अच्छा, क्या प्रतिक्रिया की? I guess you will do to enter this institute, institution, ठीक है, I guess you will do to enter this institutions, ठीक है, मैं सोचती हूं कि तुम इस संस्था में प्रवेश पाने योग्य हो, ठीक है, मैं सोचती हूं कि तुम इस संस्था में प्रवेश पाने योग्य हो। तो प्यारे बच्चों, आई होप आपको समझ में आया होगा। फिर चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और पढ़ते हैं। I was one of the happiest souls on earth. Earth का मतलब पृथ्वी, सोल्स का मतलब व्यक्ति, ठीक है। I was one of the happiest souls on earth, ठीक है, उस समय मैं पृथ्वी पर सबसे प्रसन्न व्यक्तियों में से एक था, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए, the sweeping of that room was my college examination, ठीक है, उस कमरे की सफाई करना मेरे लिए कॉलेज की परीक्षा थी, ठीक है। The sweeping of that room was my college examination, उस कमरे की सफाई करना मेरे लिए कॉलेज की परीक्षा थी। अच्छा, उसके बाद आई हैव पास्ड, ठीक है, सेवरल एग्जामिनेशन सिंस देन, मैंने तब से कई परीक्षाएं पास की थी, ठीक है, मैंने तब से कई परीक्षाएं पास की थी। But I have always felt that, लेकिन मैंने हमेशा महसूस किया कि this was the best one I ever passed, ठीक है, यह सर्वोत्तम परीक्षा थी जो मैंने पास की थी। तो प्यारे बच्चों, आई होप आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए, और साथ ही साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और साथ ही साथ में अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो, कोई भी, अ, संशय हो, किसी भी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन हो, तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको, अ, किस बात का डाउट है, क्या चीज़ नहीं समझ में आया। और ये मुझे ज़रूर बताइएगा आप लोग कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच प्यारे बच्चों, have a nice time, good day.